हलो फ्रेंड्स आज हम इंसर्ट टैम में सीखेंगे सिग्नीचर लाइन, डीट टाइम, अबजेट, इक्विशन एंड सिंबल अगर आपने मेरी पहले वाली वीडियो ने देखी तो पहले उसे देख लें ठीक है वह आपको डिस्क्रिप्शन लिस्क में उसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है? तो गैस स्टार्ट करते हैं सबसे पहले सिग्नीचर लाइन, सिग्नीचर लाइन क्या होता है? अज़र हम सिग्नीचर लाइन प्लीस करना साथ है जैसे अपने डोकुमेंट पर देखते हैं तो यहां पर देखे सजिस्टिए सिग्नीचर नेम आ रहाएं, जैसे मचें डाल लिया लिख सच आप नीचे के आ रहे हैं हमारे सिग्नीचर टाइटल, टाइटल जैसे यह director है, header है, CA है जो भी है कि चुकै पर हमारे सिग्णिचर लाइघ मैंने ने ऊकी तो देखिए जहां पर करसर होते हैं वहाँ पर यह क्रीट हो के आ चुके है तो यह टे में जीडि़्शनेटर लें नेक्स पहलुआरा देञे system में date and time लाना चाहते हैं तो यहां पर date and time format है, date and time दोनों चाहते हैं आप यहां से ले सकते हैं, simple date चाहते हैं, time चाहते हैं, तो जो format आप यहां से choose करेंगे, then okay, तो जहां पर कर से रहे हैं, आपका हम वो insert हो जाएगा, ठीके, next फिराद है हमारा object, object क्या होते है, जब हम किसी software से कोई file link करते हैं, तो उसे हम बोलते हैं object, जैसे object लिया, अगर मैं कोई file link करना चाहते हूं, जैसे मैं paint से कुछ drawing करना चाहते हैं, तो paint के लिए हम यहां पर own करते हैं, विट मैफ भी में, जैसे आप Excel भी ले सकते हैं, Photoshop भी ले सकते हैं, बट उसके लिए software के knowledge आपको होन फिल कर दिया, जैसे आप यहां से close करेंगे तो देखें, हमारा MS Word में draw हो चुका है, तो यह होते हैं हमारा object, इसी में देखें गाइस, एक option है हमारा object from file, अगर हम किसे file से लिकर आना चाहते हैं, यानि किसी file के हम copy करना चाहते हैं, बिना file को खोलें, जैसे मैंने components ले लिया आन इंसर्ट करते हैं, तो देखें, इसको जो भी काम होगा, वो इसी file में हमारा insert हो चुका है, तो यह होते हमारा insert from file, कि अगर हम किसी की file की data copy करना चाहते हैं, तो हम इजिली कर सकते हैं, जैके बिना file open कर हम data copy कर सकते हैं, नेक्स्ट आते हमारा गाइस, equation, equation के आते हैं, ज अगरा प्रेक्शन से लेना चाहते हैं, तो आप यहांसे add कर सकते हैं, अपने code के आप यह नंबर ले सकते हैं, जो भी आप formula करेट करना चाहते हैं, ठीक है, तो इससे आप mathematical equations करेट कर सकते हैं, नेक्स्ट आता है हमारा symbol, जैसे अगर मैं कोई heading दे रही हो, जैसे मैंने heading bullets द करते हैं, हम यहांसे कोई symbol दे रहते हैं, जैसे मैंने symbol दे दिया तो इसकी starting में apply हो गया, अगर से यही symbol मुझे यहां पर center में चीए, तो possible नहीं होता है, तो उसके लिए हमें symbol insert करना होते हैं, यहां पर option है, तो आप यहांसे insert कर सकते हैं, अगर यहां पर show नहीं कर रहे हैं तो आप यहां पर जाएंगे more symbol में, और आप यहांसे search कर लेंगे, हाप यहां पर webding options लेंगे, तो आपको हाप यह symbols मिल जाएंगे, आप यहां पर search कर सकते हैं, अगर आपको symbol ढूनना है, तो आप यहां पर ढूंडिए, देखी जैसे यहां पर मिल गया है मुझे, तो मैं आप यहां से select करूंगे, जैसे मैं यहां से down करें लेती हूं, चिके और इंसर्ट कर देंगे, और close करेंगे, जैसे यहां पर इंसर्ट हो गया है, इसका size बड़ा करना चाहते है तो आप ख़़ए, वही text size बड़ा करते हैं, वैसे बड़ा कर सकते हैं, तो font color दे सकते हैं, ठ तो इसके इस symbol के यूज है कि कोई भी different symbol आप अपने document के बीच में लेना चाहते हैं तो इस दिए create कर सकते हैं ठीक है जैसे मैंने symbol के basis पर ही कोई object बना रख है जैसे देखे fundamental और computer मेंने यहां पर कोई basic content ले लिया है और center में same headings ले रही हूं ठीक है तो I hope आपको insert tab समझ में आयोगा अगर जिसे related कोई भी query हो कोई भी questions हो तो आप मझे comment box में लिखे और अगर में चैनल को भी तक like and subscribe नहीं गया है तो उसे कर दें ताके मेरी नहीं आने वाली वीडियो आप तब पहुंच सके thank you guys thanks for watching